पूरा हर्याना प्रदूशन की चपेट पे हैं, सोनिपत सहिद का इश्वेरों में हालात इत्वे बत्तर हो गए है कि लोगों का घरू से बाहर निकलना मुश्किल होता जा रहा है सोनिपत में लगातार प्रदूशन का इस्तर बढ़ने से सड़के सुनसान है, पार्क में सुभा घोमने आने जाने वाले लोगों की अपतादाद घटने लगी है हर्याणा में प्रदूशिन का इस्तर खतरनाक हुता जा रहा है लगातार प्रदूशिन बढ़ने के कारण लोगों का सास लेना मुश्किल हो गया है सोनिपत में AQI लेवल 382 दर्श किया गया वही वातवरन में कार्बन मोनो अक्साइड की मातुरा 1074 दर्श की गई जिस वज़े से सास लेने में द्विक्कत, आँखों में जलन, जुखाम और बुखार जिसी समस्याईं बढ़ गई है एक्सपर्स की माने तो सोनिपत का वातवरन और हवा स्वास्त के लिए हानिकारा और मौजुदा हालातों को देखते हुए यहां का वातवरन मास्क लगाने योग हो गया है लगातार जहरीली हे होती हवा के कारण सोनिपत की सड़के सुनसान हो रही है सुबह सुबह जन पार्कों में लोगों की रौनक थी, वो पार्क भी अपखाली पड़े है आलब यह है कि लोग अपने घरों में दुबकने को मजबूर है शोहर के साथ साथ गाउं की हवा भी जहरीली है सिसाना गाउं के सुरेंद दहिया का कहना है कि प्रदूशन की चपेट में ग्रामेर इलाके भी आए है गाउं में लोग प्रदूशन की चलते बीमार पड़ रहे है बढ़ते प्रदूशन से सबस्यादा परिचानी मजदूर और बाहर काम करने वाले लोगों को हो रही है लोगों का कहना है कि काम के कारण उन्हें बाहर निकलना ही पड़ता है लेकिन इसके साथ उन्हें प्रदूशन की चपेट में भी आना पड़ रहा है मास्क लगा कर काम करना पड़ रहा है प्रदूशन के चलते जो लेके सरकारी इस्पताल की OPD भी 2000 के पार पहुँच गई है लोगों ने प्रशाशन से प्रदूशन से निपटने के लिए कड़ी कारवाई की मांग की है प्रशाशन का कहना है कि मामले में गठी टीमें लगातार निगरानी कर रही है प्रदूशन वहलाने वाले इकाईयों को बंद कराय जो आ रहा है मौस्व विभाग की माने तो अभी प्रदूशन से फिलहाल राहत मिलने की कोई उमीद नजर नहीं आ रही सोनिपाउट सिक्क विधाश्यर्मा की रिपोर्ट